इस सारे लोग पीस पार्टी और राष्टी उलमाय कॉंसिल छोड़ कर जो है वो एमाम ने जोहिन किया है अब मैं बहुत सरे लोग ये कहते हैं कि इनके साथ गड़बंधन क्यों नहीं करते हैं मैं तोला समझाने की कोशिश करता हूं दोस्तों ये मेरा खुद का ओपीनियन है और ये समझाने की कोशिश इसलिए कर रहा हूं क्योंकि बहुत सरे लोग जो गलत फहमी है वो थोड़ा सा समझ जाए स्यासत में बिसिकली सब कोई अपना फाइदा देखते हैं ताकि वो आगे बढ़ सके अब यहां पर मुसल्मानों की वोटर की बात हो जा इन सब पार्ट और राष्ठी उलमय कवंसिल से गटबंधन करते हैं तो राष्टी उलमय कवंसिल और पीश पार्टी को भी seat चाहिए मानलों अगर दोनों का 803 seat ओपर तीनों मिलकर चुनवर लड़ते हैं तो भाई राष्टी उलमय को और पीश पार्टी दोनों को वहां पर ज्यादा seat चा लेकिन मुझे लगता है कि पीस पारिटी और राष्ट्री उलमाय कॉंसिल को अभी के तरद अभी को देखते हुए हालात को देखते हुए जो है वो एमम में विले कर लेना चाहिए इससे फाइदा जो है अल्टिमेटली जो है एक बहुत जादा हो जाएगा सब को ही फाइदा फक्रिंकर हैं कि गडबंधन में किया है ना कि हर अब यहांपर शासीट बटवारें को यह मेरा ऑपीनियन एद्वाटल को डिसीजन भी ले और दिवस सारे मिलकर गड़ूबंधन ले लेकिन मुझे लगता है कैसा हमको नदर नहीं आ रहा है देखते हुए और शायद राष्टलमाइक कॉंसिल और पीस पार्टी के सामने एक अच्छा उप्षन है कि हम आपके साथ विले कर रहे हैं फिलाल आगे अगर ऐसा होगा हम अपनी पार्टी अलग से बनाएंगे लेकिन फिलाल विले कर लेना श और शक्तर मैं जरूर बताईएगा अपने राये को शुक्रिया जहिन लविए